गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स देखिए नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Centre of curvature centre of curvature की इसने क्या डेफिनेशन दी है? Centre of curvature for any point P on a curve is the point on the positive direction of normal at P that is the direction on the concave side at a distance rho from it. देखिए क्या बोला उसने? ये उसने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ली, उसने एक सर्कल लिया, यानी कि curve ली, ठीक है? उस पर एक आर्बिट्रेरी पॉइंट क्या माना? पी, जिसके कोऑर्डिनेट्स उसने क्या लिए हैं? एक्स और वाई, ठीक है? इस पी पर उसने टेंजेंट ड्रॉ किया। उसने कहा इस पर जो हम नॉर्मल लेंगे पी पर, और वो भी पॉजिटिव डायरेक्शन में। देखिए अगर ये टेंजेंट है तो इस पर परपेंडिकुलर क्या बनेगी? रेडियस बनेगी, ठीक है, जो कि सेंटर से पास करेगी। तो ये हमारे पास इस पर क्या आ गई है? नॉर्मल आ गई है, ठीक है। नॉर्मल आएगा तो इस डायरेक्शन में भी, लेकिन हमें पॉजिटिव डायरेक्शन में लेना कनकेव साइड की तरफ। तो ये हमने क्या ले लिया? नॉर्मल एट पी, ठीक है। तो ये डिस्ट एक पॉइंट लेंगे सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या आएगा? एक पॉइंट आएगा सी, जिसका इस पी से डिस्टेंस क्या बनेगा? रेडियस ऑफ कर्वेचर रो, ठीक है। देखिए यही बोला है centre of curvature for any point P. हम क्या बोल रहे हैं? सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या आएगा किसी पॉइंट पी के लिए ऑन अ curve, एक curve पर एक पॉइंट क्या माना पी, उसके लिए सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या आएगा? Is the point, एक पॉइंट आएगा, और वो कहाँ पर आएगा? On the positive direction of normal at P. P पर नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, वो भी किसमें? पॉजिटिव डायरेक्शन में, at a distance rho from it, जिसका इससे डिस्टेंस कितना होगा? Rho. Then C is called centre of curvature, ठीक है। उसके बाद उसने क्या बोला? Circle of curvature, the circle with its centre at the centre of curvature C and radius equal to rho is called circle of curvature corresponding to the point P of the curve. क्या कहा? एक सर्कल लिया हमने, उस सर, विद इट्स सेंटर एक सर्कल लिया जिसका सेंटर कहाँ पर है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही है, और रेडियस क्या है? रो के इक्वल है, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर के इक्वल है। Then this circle is called circle of curvature corresponding to point P of the curve, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन है इवोल्यूट ऑफ अ curve. एक curve का इवोल्यूट किसे कहते हैं? देखिए क्या बोली इसने definition, the locus of centre of curvature of the points of the given curve is called evolute of the curve, ठीक है। अभी तो हमने क्या लिया, सिर्फ एक पॉइंट लिया P, ठीक है, कहीं पर भी। अब इसकी P की डिफरेंट पोजीशंस के लिए, यानी कि इस P की पोजीशन चेंज करें या कहें curve पर हम और पॉइंट्स लेते जा रहे हैं, तो हर एक के लिए सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या आएगा, अलग-अलग पोजीशन आएगी। जैसे इस P के लिए तो ये आया सेंटर ऑफ कर्वेचर, जब इस P की पोजीशन आप चेंज कर देंगे तो उसके लिए कोई और सेंटर ऑफ कर्वेचर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से उन सारे सेंटर ऑफ कर्वेचर्स का जो लोकस आएगा, लोकस यानी कि उनका जो उनको मिलाएंगे तो जो वो पाथ ट्रेस करेंगे उसको हम बोलते हैं लोकस। तो Curve के पॉइंट्स के सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो लोकस आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, इवोल्यूट ऑफ the curve, ठीक है। नेक्स्ट अब आर्टिकल है, उसमें देखिए उसने क्या कहा है, to find the coordinates of the centre of curvature for any point P on the curve y equal to f of x. क्या कहा उसने, हमने एक क्या लिया, सर्कल, ठीक है, उस पर एक पॉइंट क्या लिया, P, जैसे ऊपर फिगर में लिया था, उस P के कोऑर्डिनेट्स हमने क्या मान लिए, x और y, ठीक है। उसने क्या कहा है, to find the coordinates of centre of curvature for any point P on the curve. एक curve ली हमने, मान लीजिए y equal to f of x, उस पर एक पॉइंट लिया P जिसके कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं x और y। इस P के लिए इस curve का जो सेंटर ऑफ कर्वेचर आएगा C, उसके कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। शुरू में हमने वो क्या मान लिया, अल्फा कोमा बीटा, तो हमें ये अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालनी है, यानी कि C के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। तो वो हम कैसे निकाल लेंगे, उसके लिए देखिए क्या किया हमने, P हमने एक पॉइंट मान लिया, ठीक है, curve पर, उसके बाद C हमने मान लिया centre of curvature with respect to P, जिसके कोऑर्डिनेट्स हमने क्या ले लिए, अल्फा और बीटा, जिनकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो C का P से डिस्टेंस ऊपर आप पढ़ चुके हो, किसके इक्वल आएगा, रो के इक्वल आएगा, ठीक है। हमने फिर क्या किया, लेट किया the tangent at P to the curve make angle psi with x axis. ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ। अगर P पर हम curve पर कोई पॉइंट लेते हैं P, उस पर टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो उसका इस एक्स, इस ओ एक्स के साथ, एक्स एक्सिस के साथ एंगल कितना बनेगा, साई। तो ये एंगल हमने क्या मान लिया, साई, ठीक है। उसके बाद क्या किया हमने, इस P से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया एक्स एक्सिस पर, और जहां ये परपेंडिकुलर आएगा उसको पॉइंट नाम दे दिया M। ऐसे ही C से ड्रॉ किया परपेंडिकुलर सी एन, और P से, P से इस सी एन लाइन पर जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया वो क्या ले लिया, पी एल। तीन परपेंडिकुलर ड्रॉ किए हैं, एक तो P से और एक C से एक्स एक्सिस पर, ठीक है, वो तो हमने ड्रॉ किए हैं पी एम और सी एन, और एक P से ही सी एन पर भी ड्रॉ किया है, उसको नाम दे दिया हमने पी एल, ठीक है। अब हम क्या निकाल रहे हैं, देखिए ये एंगल आपको फिगर में भी दिख रहा होगा, ये एंगल क्या दे रखा है, साई। अब हम देख रहे हैं ये एंगल साई कैसे आया है, ठीक है, ये जो पी सी एल एंगल है ये साई कैसे बना है, इसके दो मेथड हैं। एक तो आप ये देख लीजिए, ये लाइन और ये लाइन के बीच का एंगल क्या था, साई, और जो दो लाइंस के बीच का एंगल होता है वही उनके नॉर्मल्स का बीच का एंगल होता है। अब ये है टेंजेंट, इस पर नॉर्मल बनेगी ये लाइन पी डी लाइन, ठीक है। दूसरी है ये हॉरिजॉन्टल लाइन, उस पर परपेंडिकुलर बनेगी ये वर्टिकल लाइन, ठीक है। इसका मतलब ये जो दो लाइंस हैं इन पर नॉर्मल ये दो लाइंस आएंगी और जो इनके बीच का एंगल होगा वही इनके बीच का एंगल होगा। तो अगर ये एंगल साई है तो ये एंगल भी क्या बन गया है, साई। एक तो आप डायरेक्ट ऐसे देख सकते हैं, दूसरा जैसे बुक में निकाला आप इस तरीके से नि-, निकाल सकते हैं इस एंगल को, ठीक है।
ये एक बार आप खुद से पढ़ के देख लीजिए, ये एंगल कैसे निकाल रखा है। पी सी एल निकालने के लिए इसने लिखा 90 माइनस सी पी एल। उसके लिए क्या किया इसने, ये ट्रायंगल कंसीडर की, इस ट्रायंगल में एक एंगल क्या है? 90, तीनों का सम क्या होता है? 180, ठीक है। तो यहाँ से उसने पी सी एल एंगल निकाल लिया, तो वो क्या बचेगा? 90 minus C P L angle, ठीक है। फिर सी पी एल एंगल निकाला उसने, सी पी एल एंगल निकालने के लिए उसने क्या यूज़ किया, 90 माइनस एल पी टी, क्योंकि ये जो रेडियस है और ये, ये आपस में मैं बता चुकी हूँ क्या है, परपेंडिकुलर है। ये पूरा एंगल क्या है? 90, तो ये बचा हुआ क्या बचेगा? 90 माइनस this angle. तो हमारे पास ये एंगल हमने निकाल लिया जो सी पी एल एंगल था, ये क्या आ गया? पूरा 90 में से ये हटा दिया, 90 माइनस एल पी टी, 90 से 90 हट गया, तो ये किसके इक्वल आ गया? एल पी टी के। एल पी टी एंगल क्या है? पी टी एक्स, यानी कि ये भी एंगल साई है, क्योंकि ये एंगल, ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये और ये अल्टरनेट इंटीरियर अल्टरनेट एंगल बनेंगे, तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा? साई, ठीक है। तो दोनों मेथड से आप निकालोगे एंगल साई ही आएगा। देखिए ये एंगल साई निकाला क्यों है हमने, क्योंकि हमें वैल्यू तो किसकी चाहिए थी, अल्फा की और बीटा की, ठीक है। अल्फा और बीटा की वैल्यू के लिए हम ये जो राइट एंगल ट्रायंगल बन रही थी इसका यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हमें एक एंगल पता होना चाहिए, क्योंकि ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था तो ये एंगल क्या बन गया है? 90, ठीक है। ये एंगल 90 बन गया है, तो ये हमारे पास क्या बन गया? हाइपोटेन्यूज। तो इसमें एक एंगल पता होना चाहिए था, तो ये एंगल हमने क्या निकाल लिया है? साई। अब देखिए हमें क्या निकालना है, अल्फा। अल्फा किसका कोऑर्डिनेट है? इस सी पॉइंट का कोऑर्डिनेट है, वो भी एक्स एक्सिस वाला, ठीक है, अल्फा एंगल है। इसका मतलब इस सी का इस एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना होगा? अल्फा। फॉर एग्जाम्पल आप जैसे कोई पॉइंट ड्रॉ करते हो, मान लीजिए ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, मान लो मैंने एक पी पॉइंट लिया जिसके कोऑर्डिनेट थ्री और फोर ले लिए, तो इसका मतलब इस पी का इस एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना है? थ्री है, ठीक है। और ऐसे ही इस वाई एक्सिस से अगर हम इसका डिस्टेंस देखेंगे तो वो कितना बनेगा? फोर। ऐसे ही देखते हैं ना आप, ये थ्री और फोर होने का मतलब इतना तो ये थ्री चला है और इतना ये फोर चला है, तो इसका मतलब इसका इधर से डिस्टेंस देखेंगे तो थ्री आएगा और वर्टिकल डिस्टेंस देखेंगे तो फोर आएगा। तो वही काम हमने किया है। इसका मतलब अगर मैं ओ का सी से, सी का मतलब ये जो परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रखा है, ओ का, सी से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रखा है ये क्या है? एन। इसका मतलब ओ से एन तक का डिस्टेंस हमारे पास क्या बन गया है, जो इसका एक्स एक्सिस वाला कोऑर्डिनेट है, यानी कि अल्फा। तो ओ एन किसके इक्वल आ गया? अल्फा के, ठीक है। तो अब वही काम किया है, देखिए alpha equal to O N. अब ओ एन की वैल्यू इसने क्या लिखी? O M minus M N. ये भी फिगर से देख लीजिए, ओ एन किसके इक्वल बन रहा है, पूरे ओ एम में से ये कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक क्या है? ओ एम। ओ एम में से क्या माइनस कर दीजिए आप, आप ओ एम में से एन एम माइनस कर दीजिए तो ओ एन ही बचेगा, ठीक है। अब इनकी वैल्यू निकालनी है किस किस की, एक तो ओ एम की और एक एन एम की। अच्छा ओ एम तो आपके पास एक्स नहीं बनेगा, क्यों बनेगा? क्योंकि ये पॉइंट क्या है, पी, पी का कोऑर्डिनेट देखिए ये क्या है, एक्स, इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, एक्स। तो ओ एम की वैल्यू तो क्या आ गई है, एक्स, ठीक है। अब किसकी निकालनी है, एन एम की वैल्यू। ये एन एम किसके इक्वल है, इस पी एल के इक्वल है, तो एन एम की बजाय मैं किसकी वैल्यू निकाल लेती हूँ, पी एल की, क्योंकि दोनों इक्वल है। पी एल की वैल्यू आप किससे निकाल लीजिए, इस ट्रायंगल से निकाल लीजिए, ठीक है ना। तो देखिए यही काम किया हमने, अल्फा इक्वल टू क्या लिखा, ओ एन, ओ एन को क्या लिखा, O M minus M N, M N किसके इक्वल था, एल पी के इक्वल। इस एल पी की वैल्यू आप उस एल पी सी ट्रायंगल से निकाल लीजिए और वो क्या आएगी, रो साइन फाई, वो आप इजीली निकाल सकते हो। ये ट्रायंगल आपके पास, ये क्या बनेगा, परपेंडिकुलर, ये क्या बनेगा, हाइपोटेन्यूज, ठीक है ना। तो आपके पास साइन साई किसके इक्वल आ जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि पी एल अपॉन रो, ठीक है। तो वहां से पी एल की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, रो साइन साई, ठीक है। सेम आपको बीटा निकालना है। अब बीटा आपके पास देखिए क्या डिस्टेंस है, बीटा आपके पास यहाँ से यहाँ तक का ये वर्टिकल डिस्टेंस है और यहाँ से यहाँ तक क्या बन गया, सी से एन तक। तो बीटा किसके इक्वल आ गया, सी एन के इक्वल। सी एन को हम कैसे लिख सकते हैं, C L plus L N, ठीक है ना, C L plus L N. फिर से वही काम कीजिए, एल एन तो किसके इक्वल है, पी एम के इक्वल है, और पी एम का देखो ये कोऑर्डिनेट कितना है, वाई, तो इसका मतलब पी एम डिस्टेंस क्या बनेगा, वाई, तो इसका मतलब एल एन भी क्या बन गया है, वाई। और सी एल की वैल्यू आप किससे निकाल लीजिए, इस राइट एंगल ट्रायंगल से निकाल लीजिए, ठीक है। ये आपके पास सी एल क्या बन गया, बेस, ठीक है, और हाइपोटेन्यूज कितना है, रो, तो कैसे निकालोगे, cos psi equal to C L upon rho, तो आपके पास सी एल की वैल्यू क्या आ गई है, रो कोस साई। तो ये सारी वैल्यूज हमने यहाँ पर पुट कर दी, beta equal to C N, C N को लिखा L N plus C L, ठीक है। एल एन किसके इक्वल है, पी एम के इक्वल है, सी एल की वैल्यू उस राइट एंगल से निकाली रो कोस साई, और ये क्या था, वाई, तो बीटा किसके इक्वल आ गया, Y plus rho cos psi. अब रो की वैल्यू आपको पता है क्या होती है, one plus Y one square raise to power three by two upon Y two, ये पीछे आर्टिकल से आप निकाल चुके हो, और साइन साई और कोस साई की वैल्यू भी आप वहाँ से निकाल चुके हो। मैं आपको बता देती हूँ आपने कहाँ निकाली थी साइन साई और कोस साई की वैल्यू। जहाँ फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट हुआ था 5.1 से पहले जो आर्टिकल थे radius of curvature for Cartesian equation, उसमें आपने पढ़ा था टेंजेंट साई किसके इक्वल आया था, D Y by D x के, ठीक है। तो इसका यूज़ करके आप साइन साई और कोस साई निकाल सकते हैं। जैसे कोस साई की वैल्यू तो निकाली रखी है, cos psi equal to one upon secant psi, ठीक है। उसको आपने क्या लिखा, one upon under root one plus tan square psi, और टेन स्क्वायर साई यहाँ से क्या बन गया, under root one plus इसकी वैल्यू पुट कर दी d y by d x का होल स्क्वायर, यानी कि one by under root one plus y one square. ये क्या निकल गया, कोस साई। इसी का यूज़ करके आप साइन साई भी निकाल सकते हो। साइन साई को क्या लिखोगे, under root one minus cos square psi, उसकी वैल्यू यहाँ पुट करके सिंप्लीफाई करोगे तो साइन साई भी आ जाएगा, ठीक है। तो वो दोनों वैल्यूज़ हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, ठीक है। कोस साई की तो ये आई हुई थी, साइन साई की आप खुद से भी निकाल सकते हो। ये दोनों वैल्यूज़ हमने निकाल ली। अब ये वैल्यूज़ हम पुट करेंगे कहाँ पर, अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू में। यहाँ पर क्या था, साइन साई, यहाँ क्या था, कोस साई। ये दोनों वैल्यूज़ अल्फा और बीटा में पुट कर दीजिए तो आपके पास क्या निकल गई, अल्फा और बीटा की वैल्यू निकल गई। ये, ये आपको निकालनी थी, ये किसके कोऑर्डिनेट्स माने थे हमने, सेंटर ऑफ कर्वेचर के, ठीक है। दूसरा आप इसको किसके टर्म्स में निकाल सकते हो, आर एस की टर्म में निकाल सकते हो, आर्क लेंथ की टर्म में। उसके लिए ये रिजल्ट्स आप पीछे निकाल ही चुके हो, उन्हीं आर्टिकल्स में चेक कर लेना। रो आपके पास पता ही है क्या होता है, D S upon D psi, और वहाँ पर साइन साई और कोस साई की आपने वैल्यू निकाली थी। साइन साई आया था d y by d s और कोस साई आया था d x by d s, ठीक है। तो alpha equal to x minus d s by d psi, ये कैसे आया, यहाँ पर आपने क्या किया, वैल्यू पुट की है। देखिए अल्फा आपके पास क्या था, x minus rho sine psi, तो रो की और साइन साई की वैल्यू पुट कर दीजिए। रो की जगह तो D S by D psi put कर दिया और साइन साई की जगह D y by D S put कर दिया, ठीक है। तो ये आपके पास वैल्यू क्या आ गई, x minus D S A D S, तो ये बचेगा D y by D psi. ऐसे ही बीटा में भी वैल्यू पुट कर दी रो की और कोस साई की, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज़ यहाँ पर पुट कर दी तो आपके पास ये किसकी वैल्यू आ गई, बीटा की भी वैल्यू आ गई। आगे उसने कहा equation of circle of curvature, अगर alpha beta centre of curvature है, रो रेडियस ऑफ कर्वेचर है at a given point P on the curve, तो equation of circle of curvature corresponding to point P क्या बनेगा। सर्कल की इक्वेशन क्या होती थी, x minus x naught square plus y minus y naught square equal to r square, जहाँ पर आर तो रेडियस होती थी और x naught y naught centre होते थे। तो यहाँ पर बस सेंटर बन गया अब अल्फा और बीटा सेंटर ऑफ कर्वेचर, और रेडियस are की जगह आ गया रो सर्कल ऑफ कर्वेचर। तो वही लिखा x minus alpha square plus y minus beta square equal to rho square, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए इक्वेशन ऑफ the evolute. अगर इवोल्यूट की इक्वेशन निकालनी है तो देखिए इसने क्या कहा, we have proved that the coordinate alpha beta of centre of curvature are given by. Alpha की देखिए ऊपर इक्वेशन वन से वैल्यू आई थी x minus rho sine psi, और बीटा की वैल्यू आई थी y plus rho cos psi. तो इसने कहा है ये जो एक्स वाई रो साई है ये सारे डिपेंड तो किस पर कर रहे हैं, एस पर ही डिपेंड कर रहे हैं। इनकी वैल्यू हमने एस के टर्म्स में भी तो निकाल ली है। Therefore above equation may be treated as parametric equation of the evolute by replacing alpha beta with suitable variables. अगर हम इनकी वैल्यू एस की टर्म्स में पुट कर देंगे तो आपके पास जो अल्फा और बीटा की इक्वेशंस आएंगी तो उनको हम क्या बोलेंगे, parametric equations of the evolute. उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, कॉर्ड ऑफ कर्वेचर।
नेक्स्ट देखिए क्या chord of curvature chord of curvature simple उस सर्कल ऑफ कर्वेचर की कोई भी कॉर्ड जो आएगी उसको हम क्या बोलेंगे? कॉर्ड ऑफ कर्वेचर। देखिए क्या बोला है, any chord of the circle of curvature at P which is drawn through P in any given direction is called chord of curvature in that direction. Direction में वो उसकी कॉर्ड ऑफ क्या बन जाएगी? कर्वेचर। नेक्स्ट देखिए क्या दिया, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स किसके length of chord of curvature parallel to axis. उसने क्या कहा, हम दो कॉर्ड ऑफ कर्वेचर लेंगे, वो दो कॉर्ड्स किसके पैरेलल लेंगे? एक्सिस के पैरेलल, यानी कि एक को एक्स एक्सिस के पैरेलल और एक को वाई एक्सिस के पैरेलल, ठीक है, किसी पॉइंट पी पर। तो हमें क्या निकालने हैं, उसके length of chord of curvature, उन कॉर्ड्स की जो हमने एक्सिस के पैरेलल कॉर्ड्स लिए हैं उनकी लेंथ निकालनी है, ठीक है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में। तो उसके लिए देखिए क्या किया, let P be any point on the given curve, वही हमने एक सर्कल लिया, उस curve पर हमने एक पॉइंट क्या ले लिया है, पी। ये पॉइंट हमने ये curve ली, इस पर एक पॉइंट क्या ले लिया है, पी। पी एल और पी एम हमने कॉर्ड ऑफ कर्वेचर ले ली parallel to X axis Y axis, X axis के पैरेलल हमने ले ली पी एल, वाई एक्सिस के पैरेलल हमने कॉर्ड ऑफ कर्वेचर क्या ले ली, P M. Let the tangent at P make angle psi with positive direction of X axis. ये हम पहले भी लेते थे, पी पर हमने एक टेंजेंट ड्रॉ किया जो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ एंगल क्या बना रहा है, साई, ठीक है। तो टी पी एल एंगल, ये टी पी एल ये एंगल भी क्या बन जाएगा, साई, क्योंकि दोनों हो क्या है, अल्टरनेट एंगल है, तो ये एंगल बन गया साई। फिर L P D, L P D ये एंगल कह रहा है वो बचा 90 माइनस साई, क्योंकि ये जो पी एल है वो इस टेंजेंट पर क्या है, परपेंडिकुलर है, तो ये टोटल एंगल कितना हो गया, 90, ठीक है। टोटल एंगल हमारे पास बन गया 90, ये बचा हुआ क्या था, साई, तो इसका मतलब ये एंगल कितना बचा, 90 माइनस साई, तो इसीलिए एल पी डी एंगल बचा 90 माइनस साई। और एम पी डी ये एंगल फिर से ये कह रहा है साई बचा, क्यों बचा, क्योंकि देखिए ये फिर से एम एल और पी ये दोनों हमने क्या लिए हैं, परपेंडिकुलर लिए, क्योंकि एक तो एक्स एक्सिस के पैरेलल एक वाई एक्सिस के पैरेलल, ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होती है, तो ये दोनों लाइन्स भी आपस में 90 डिग्री हुई, ठीक है। ये एंगल 90 माइनस साई है, 90 में से 90 माइनस साई घटाओगे तो बचा एंगल क्या बचेगा, साई, तो इसलिए एम पी डी एंगल क्या बचा, साई। आगे उसने कहा if we denote the chord of curvature parallel to X axis as C X and parallel to Y axis as C Y, X axis के पैरेलल जो कॉर्ड की लेंथ आएगी यानी कि पी एल, उसको डिनोट कर दिया इसने सी एक्स से, और उस लाइन को उसने डिनोट कर दिया पी एम को किससे, सी वाई से। तो इन दोनों की लेंथ निकालनी का मतलब हमें सी एक्स और सी वाई की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए सी एक्स तो इक्वल आया है पी एल के, अब इस पी एल की वैल्यू निकालते हैं हम। पी एल की वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं, इस ट्रायंगल से, ठीक है ना। पी इस ट्रायंगल से पी एल इसके साथ एंगल क्या बना रही है? 90 माइनस साई। तो इसका मतलब पी एल की वैल्यू क्या बनेगी? P D cos 90 minus psi. आप या तो ऐसे देख लीजिए पी एल इसके साथ एंगल क्या बना रही है? थीटा। तो हम बोलते थे ये कोऑर्डिनेट आएगा ए कोस थीटा या जो भी है, तो उस तरीके से बोल सकते हो पी एल कोस ये एंगल बना रही है नाइन्टी माइनस साई। या ये राइट एंगल ट्रायंगल कंसीडर कर लीजिए जिसमें ये एंगल है नाइन्टी माइनस साई, ये क्या है? परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो 90 के सामने ये हाइपोटेन्यूज बनेगा पी डी, तो आप उससे भी निकाल सकते हो cos 90 minus psi equal to base यानी कि पी एल अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी कि पी डी। तो वहाँ से भी आपके पास सेम वैल्यू आएगी P D cos 90 minus psi. P D आपके पास क्या है? डायमीटर, ठीक है, यानी कि रो और रो, तो टोटल कितना हो गया? टू रो इंटू ये क्या बन गया? Sine psi, two rho sine psi. अब वैल्यू पुट कर दीजिए रो की भी और साइन साई की भी, पीछे जो आपने वैल्यू निकाल रखी है रो की वैल्यू तो क्या होती थी? One plus y one square raised power three by two upon y two, और साइन साई की वैल्यू निकाली थी y one upon root y one plus sorry root one plus y one square. वो सारी वैल्यूज इसमें पुट करके सिंप्लीफाई किया तो सी एक्स आ गया। सेम आपको इसी तरीके से सी वाई निकालना है। सी वाई के लिए देखिए ये पी एम है तो ट्रायंगल कंसीडर करोगे पी डी एम, तो यहाँ से पी एम आप निकाल लेंगे, वो बनेगा पी डी कोस साई, ठीक है। डायरेक्ट भी देख सकते हो पी एम पी डी के साथ एंगल क्या बना रहा है? साई, तो ये वाला कोऑर्डिनेट क्या बन जाएगा? P D cos psi. P D two rho है, कोस साई, दोनों की वैल्यू पुट कर दी, सिंप्लीफाई किया तो आपके पास लेंथ ऑफ कॉर्ड आ गई, कॉर्ड ऑफ कर्वेचर, जो कि किसके पैरेलल थी? एक्सिस के पैरेलल। नेक्स्ट देखिए पोलर इक्वेशन। अब हमें पोलर are और थीटा की टर्म्स में निकालनी है। क्या दिया उसने? Chord of curvature through the pole and perpendicular to the radius vector. क्या कहा है? अब की बार जो कॉर्ड ऑफ कर्वेचर लेंगे वो किससे लेंगे? एक तो थ्रू the pole, जो पोल से पास कर रही होगी, और दूसरा जो रेडियस वेक्टर के क्या होगी? परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। दो कॉर्ड हमने कंसिडर करनी है। तो देखिए एक कॉर्ड तो ये ले ली पी से, जो पोल से यानी कि ओ से पास कर रही है, तो ये कॉर्ड ऑफ कर्वेचर ये पी एल बन गई, और दूसरी इसने ली है पी एम, जो इस रेडियस ऑफ इस पर रेडियस वेक्टर पर सॉरी are पर जो परपेंडिकुलर है वो इसने क्या ले ली? पी एम। तो दो इसने कौन सी ली है? पी एल और पी एम, क्योंकि ये पी एम इस पर आर पर ही परपेंडिकुलर है, ठीक है, तो पी एल पर भी परपेंडिकुलर होगी, तो इसीलिए ये पी एल और पी एम आपस में क्या है? परपेंडिकुलर, यानी कि 90 डिग्री पर। देखिए अब करते हैं article start. Let the graph of the curve R equal to f of theta, क्योंकि पोलर कोऑर्डिनेट में काम चल रहा है इसलिए curve की इक्वेशन हमने y equal to f of x की बजाय क्या ली? R equal to f of theta, be arc A B, वो आर्क हमने क्या ले रखी है गिवन curve, ये ए बी, ठीक है। Let P R theta be a point on the graph, वही एक आर्बिट्रेरी पॉइंट लिया, लेकिन अब की बार कोऑर्डिनेट एक्स वाई की बजाय क्या आएंगे? R theta. Then the portion of the chord through P and the pole intercepted by the circle of curvature is denoted by C naught. ये जो curve का पोर्शन आएगा जो कॉर्ड किससे पास कर रही है? पी से, और pole intercepted by the circle of curvature, जहाँ सर्कल ऑफ कर्वेचर के इंटरसेप्ट करेगी यानी कि एल पर। तो ये जो पी एल पोर्शन है जो हमें निकालना है, ये पी एल को हमने किससे डिनोट कर दिया है? सी नोट से। और दूसरा उसने बोला था परपेंडिकुलर टू रेडियस वेक्टर, तो portion of chord through P and perpendicular to radius vector intercepted by the circle of curvature is denoted by C P. उसने क्या कहा था कि पी से कॉर्ड पास करेगी और कहाँ, किस डायरेक्शन में लेनी है हमें, वो किस डायरेक्शन में लेनी है, जहाँ पर वो रेडियस वेक्टर पर क्या हो, परपेंडिकुलर हो। तो हमने पॉइंट क्या ले लिया, एम, कि ये पी एम हमने इस तरीके से लिया, आर पर क्या है, परपेंडिकुलर, तो जहाँ इंटरसेप्ट करेगी वो पॉइंट हमने ले लिया एम। तो ये पोर्शन को हमने डिनोट कर दिया किससे, सी पी से, ठीक है। अब सी नोट और सी पी की हमें वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो उसके लिए देखिए क्या किया, P let the tangent P makes angle phi with radius vector. ये आप पीछे भी यही लेते थे कि पी पर जो टेंजेंट ड्रॉ किया है वो किसके साथ, रेडियस वेक्टर के साथ, हाँ रेडियस वेक्टर के साथ एंगल जो बनाएगा वो एंगल क्या है, फाई। तो ये एंगल क्या बन गया है, phi. P L makes angle 90 minus phi with normal P C D. जैसे ऊपर वाले आर्टिकल में किया बिल्कुल उसी तरीके से इसने क्या कहा, पी एल, ये जो लाइन है ये पी एल की वैल्यू निकाली इसने कि निकालने के लिए ये पहले एंगल निकालेगा कि ये पी एल इस पी सी डी के साथ एंगल, ये एंगल कितना बना रहा है, 90 माइनस फाइव। आप कैसे निकाल सकते हो, टोटल एंगल कितना है 90, ठीक है ना। ये रेड, ये जो है नॉर्मल है इस टेंजेंट पर, तो ये टोटल एंगल कितना होगा 90, और ये एंगल क्या है फाइव, तो ये बचा हुआ क्या बचा 90 माइनस फाइव। अगर ये 90 माइनस फाइव है, पी एल इसके साथ अगर 90 माइनस फाइव बना रही है तो ये पी एल की वैल्यू क्या आ जाएगी, P D into cos ninety minus five. P D क्या है, टू रो, ये क्या बन गया साइन फाइव, तो आपके पास ये बन गया two rho sine phi. Same आपको सी पी निकालनी है, सी पी क्या थी, पी एम, पी एम निकालनी है, तो पहले आप ये एंगल बना लीजिए, ये एंगल कितना बचेगा, बिल्कुल उसी तरीके से ये लाइन और ये लाइन, मैंने पहले ही बताया था दोनों कोड आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। ये एंगल 90 माइनस फाइव है तो ये बचेगा 90 माइनस 90 माइनस फाइव, तो ये एंगल क्या बचा फाइव। तो पी एम आपके पास क्या आ गया, पी डी कोस फाइव, ठीक है। पी डी क्या है फिर से टू रो, तो ये क्या बन गया टू रो कोस फाइव। बस फिर से आपको क्या करना, वही वैल्यूज पुट करनी है, तो हमने वैल्यू पुट कर दी rho sine phi cos phi की in terms of R and theta. ये आप पीछे निकाल चुके हो पीछे वाले आर्टिकल से, ये दोनों वैल्यूज are और साइन फाई की, सॉरी रो और साइन फाई की वैल्यू इसमें पुट कर देना। ऐसे ही इसमें उसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास सी नोट और सी रो सी पी आ जाएंगी जो आपको निकालनी थी। पैडल इक्वेशन के लिए सी नोट क्या आया था? Two rho sine phi C P क्या आया था? Two rho cos phi pedal equation के लिए इसको आर और पी के टर्म्स में आप कन्वर्ट करोगे तो जो वैल्यूज यूज करोगे वो आर और पी की टर्म्स में यूज करोगे। पीछे आप निकाल चुके हो, यूज भी कर चुके हो। रो किसके इक्वल होता था? R D R by D P के। साइन फाई क्या होता था? पी बाई are, और कोस फाई आया था under root R square minus P square by R. Check कर सकते हो, वो सारी वैल्यूज इसके अंदर पुट करके सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास सी नॉट और सी पी आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक आपके आर्टिकल्स कंप्लीट हो गए हैं। आर्टिकल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ये सारे फॉर्मूले याद रखने हैं। जितने भी फॉर्मूले हमने डिराइव किए हैं हर आर्टिकल में, वो सारे फॉर्मूले क्वेश्चंस में यूज होंगे, तो वो आपको याद होने चाहिए।